तो हाय दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Daily Fatafat News पर। आप देखने वाले हैं देश जगत की 20 बड़ी खबरें। जी हाँ, सिर्फ Daily Fatafat News पर। तो आइए चलिए देखते हैं दिन भर की और देश जगत की 20 बड़ी खबरें। कांग्रेस नेता और पूर्व सीएम kamalnath सोमवार को सागर जिले के सुरखी विधानसभा के जैसीनगर दौरे पर थे। उन्होंने यहां एक जनसभा को संबोधित किया। संबोधन के दौरान kamalnath मंच से अभी तो हम जवान हैं बोलकर जनता से मिलने के लिए छलांग लगा दी। इस दौरान वे लड़खड़ा गए, लेकिन गनीमत रही कि सुरक्षाकर्मियों ने उन्हें संभाल लिया और एक हादसा होते होते बच गया। भाजपा के गोविंद सिंह राजपूत ने कहा, उपचुनाव में 28 में से सभी सीटें जीतने का ख्वाब देख रही है कांग्रेस का ख्वाब शेख चिल्ली की तरह है। जम्मू कश्मीर की राजधानी श्रीनगर के रामबाग इलाके के बारजुल्ला में सोमवार को सुरक्षा बलों और आतंकियों के बीच मुठभेड़ हुई। पुलिस और सीआरपीएफ की संयुक्त टीम ने दो आतंकियों को घेरकर मार गिराया। बॉलीवुड एक्ट्रेस Kangana Ranaut ने महाराष्ट्र की उद्धव सरकार पर मंगलवार को एक बार फिर से निशाना साधा है। इस बार कंगना ने महाराष्ट्र में धार्मिक स्थलों को लेकर खड़े हुए विवाद पर प्रतिक्रिया दी है। उन्होंने मुंबई में बार रेस्टोरेंट खोलने और मंदिर बंद रखने को लेकर ट्वीट किया। कंगना ने उद्धव सरकार को गुंडा सरकार बताया है। धार्मिक स्थलों के विवाद पर एक्ट्रेस कंगना ने ट्वीट किया, अच्छा लगा सुनकर कि गुंडा सरकार से हमारे गवर्नर सर ने सवाल किए। गुंडों ने बार रेस्टोरेंट खोल दिए और चालाकी से मंदिर बंद रखे। इसके साथ ही उन्होंने हैशटैग गवर्नर लगाया। चीनी बैंकों का अनिल अंबानी पर पाँच हज़ार दो सौ छिहत्तर करोड़ रुपए से ज़्यादा का बकाया है। यह बकाया आरकॉम को दिए गए कर्ज के रूप में है। चीन के बैंकों ने लंदन की कोर्ट में दावा किया था कि आरकॉम को कर्ज अनिल अंबानी की पर्सनल गारंटी पर दिया गया था। अनिल अंबानी ने पिछले हफ्ते कोर्ट को बताया कि उनके पास इस समय एक भी पैसा नहीं है और कानूनी खर्च के लिए गहने तक बेच दिए। दिव्यंका त्रिपाठी दहिया की लाइफस्टाइल और करण जौहर से दूर रहने के साथ ड्रग्स न लेने की नसीहत देने वाले यूजर को एक्ट्रेस ने मजेदार जवाब दिया। एक यूजर ने लिखा, मेरा आशीर्वाद तुम्हारे साथ है दिव्यंका, अच्छी अच्छी फिल्में करो और ड्रग्स के चक्कर में मत पड़ना और करण जौहर के पास तो भूल के भी मत जाना। यूजर को जवाब में एक्ट्रेस ने लिखा, यह बात बहुत अच्छी लगी, दिल से धन्यवाद। आजकल सब अमूमन तौर पर दूसरों को बिना वजह गलत ही मान के चलते हैं। कलाकार कितने भी मजबूत दिखें, दिल तो दुखता है। जिस रोज से पिताजी इस शहर के हवाले पर भोपाल गए, प्रयास यही है कि उनका सिर फक्र से ऊंचा रहे। यह कमल कीचड़ में भी कमल ही रहेगा।
सीबीआई की टीम अब शमशान घाट में उस जगह पर पहुंच गई है, जहां रात के अंधियारे में प्रशासन द्वारा बिटिया का अंतिम संस्कार कर दिया गया था। टीम वहां की जानकारी ले रही है। सीमा विवाद के बीच चीन ने कहा, भारत ने गैरकानूनी तरीके से लद्दाख को केंद्र शासित प्रदेश बनाया। चीन के विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता झाओ लिजियान ने सीमा पर अधोसंरचना निर्माण को दोनों पक्षों के बीच तनाव का प्रमुख कारण बताया है। उन्होंने कहा कि किसी भी पक्ष को ऐसी कार्रवाई नहीं करनी चाहिए जिससे कि तनाव में इजाफा हो। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने पॉक्सो व महिलाओं से जुड़े मामलों में मजबूत पैरवी करने के निर्देश दिए हैं। उन्होंने कहा कि फॉरेंसिक लैब से संबंधित कार्रवाई में भी शीघ्रता लाई जाए। शिथिलता, विलंब या लापरवाही की स्थिति में अभियोजन अधिकारी की जवाबदेही तय की जाए। उन्होंने मिशन शक्ति अभियान का संचालन प्रदेश के पचहत्तर जिलों में प्रत्येक वार्ड व प्रत्येक ग्राम पंचायत में करने को कहा है। यह अभियान कार्यालयों, संस्थानों, औद्योगिक प्रतिष्ठानों आदि में भी चलाने के निर्देश दिए गए हैं। खबर यूपी से है। एक महिला ने धर्म परिवर्तन कर आसिफ नाम के युवक से निकाह किया। इसके बाद आसिफ सऊदी अरब चला गया। महिला का आरोप है कि इस दौरान आसिफ के परिजन लगातार उसे प्रताड़ित करते रहे, जिससे तंग आकर उसने आत्मदाह की कोशिश की। उसका कहना है कि महाराजगंज थाने में उसने पुलिस से शिकायत की थी, लेकिन कोई सुनवाई नहीं हुई। इंसाफ के लिए वह मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मिलना चाहती थी, लेकिन मुलाकात न होने से निराश होकर महिला ने आत्मदाह का प्रयास किया। उसे सिविल अस्पताल में भर्ती कराया गया है, जहां उसकी हालत गंभीर बताई जा रही है। मिड सीजन ट्रांसफर विंडो में वही खिलाड़ी हिस्सा ले सकते हैं जिसने ट्रांसफर के समय अपनी टीम के लिए दो से ज़्यादा मैच ना खेले हों। इसके अलावा किसी भी प्लेयर का ट्रांसफर उसकी परमिशन के बाद ही होगा। पिछले साल आईपीएल में मिड सीजन ट्रांसफर विंडो की शुरुआत हुई थी। इसमें Ajinkya Rahane, Chris Gayle, Nathan Coulter Nile और इमरान ताहिर जैसे खिलाड़ी हिस्सा ले रहे हैं। रिलायंस जियो देश में 40 करोड़ ग्राहक का आंकड़ा पार करने वाली देश की पहली दूरसंचार सेवा कंपनी बन गई है। दूरसंचार विनियामक ट्राई की सोमवार को जारी एक रिपोर्ट के अनुसार कंपनी ने जुलाई में शुद्ध रूप से 35 लाख नए सब्सक्राइबर जोड़े। भारतीय State Bank online banking services अब बहाल हो गई है। तकनीकी खराबी की वजह से आज सुबह से ही बैंक को कोर बैंकिंग सिस्टम बाधित था। हालांकि एटीएम और पीओएस मशीन पर इसका कोई असर नहीं हुआ। सुबह इसकी जानकारी देश के टॉप बैंक ने ट्वीट के जरिए दी थी कि कनेक्टिविटी इशू के कारण कोर बैंकिंग सिस्टम में देरी हो रही है। बैंक ने कहा था कि एटीएम और पीओएस को छोड़कर सभी चैनल प्रभावित हुए हैं। हम अपने ग्राहकों से अपील करते हैं कि वे धीरज रखें, सामान्य सेवा जल्द ही शुरू होगी। बैंक ने अपने ट्वीट में कहा कि दोपहर तक सेवा बहाल हो जाएगी।
देखिए ये हैं देश की कोरोना वॉरियर। आईएएस अफसर सौम्या पांडे ने डिलीवरी के चौदह दिन बाद ऑफिस किया रिजाइन, तीन हफ्ते की बेटी को ऑफिस लेकर आई और निपटाए सारे काम। राष्ट्रीय कामधेनु आयोग के चेयरमैन बोले, गाय का गोबर रोक सकता है रेडिएशन, मोबाइल में हो इस्तेमाल। महाराष्ट्र में मंदिर खोलने पर महासंग्राम, राज्यपाल ने कहा, आप हिंदुत्व के बड़े समर्थक सेक्युलर बन गए क्या? सीएम का जवाब, नहीं चाहिए आपका सर्टिफिकेट। भाजपा नेता प्रसाद लाड का कहना है कि हमारी मांग है कि सिद्धिविनायक मंदिर को खोल दिया जाए। अगर हमें मंदिर में प्रवेश की इजाज़त नहीं दी जाती है तो हम मंदिर में जबरन प्रवेश करेंगे। सुशांत सिंह राजपूत मौत मामले में करण जौहर समेत सात फिल्मी हस्तियों को बिहार के कोर्ट ने भेजा नोटिस। कोर्ट की ओर से जारी नोटिस में करण जौहर के अलावा संजय लीला भंसाली, आदित्य चोपड़ा, साजिद नाडियाडवाला, भूषण कुमार के साथ ही एकता कपूर और दिनेश विजन का नाम शामिल है। एक्टिंग से पॉलिटिक्स में आई तमिलनाडु की कांग्रेस नेता खुशबू सुंदर ने पार्टी से इस्तीफा दे दिया है। उन्होंने इसके कुछ घंटों बाद ही तमिलनाडु से दिल्ली आकर भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण कर ली है। बीजेपी में शामिल होने के बाद खुशबू सुंदर ने कहा कि अगर राष्ट्र को आगे बढ़ाना है तो हमें देश को सही दिशा में ले जाने के लिए पीएम मोदी की आवश्यकता होगी। खुशबू सुंदर के इस बयान को लेकर फराह खान अली ने ट्वीट किया है, जो खूब वायरल हो रहा है। अपने ट्वीट में फराह खान अली ने सवाल भी किया कि लोग क्या इतनी जल्दी बदल जाते हैं। त्रिपुरा की बीजेपी सरकार पर मंडराया संकट, सीएम विप्लब देब की कुर्सी पर बागी विधायकों की नजर। आईपीएल का उनतीसवां मैच सीएसके और सहारा के बीच में खेला गया। वहीं सीएसके पहली बैटिंग करने उतरी हुई 167 रन छः विकेट पर बना पाई। वहीं दूसरी पारी में बैटिंग करने उतरी सहारा 147 रन एट विकेट पर बना पाई। यहीं सीएसके ने सहारा को 20 रन से हरा दिया। तो अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद।